जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज आपको बताने जा रही हूँ वृष राशि जुलाई राशिफल। जुलाई में कैसा रहेगा आपका लव राशिफल? आप सिंगल हैं, किसी को प्रपोज करने की सोच रहे हैं, क्या जुलाई के महीने में प्रपोज करना चाहिए? ब्रेकअप हो चुका है पर चाहते हैं कि पार्टनर लाइफ में वापस लौट कर आए, क्या जुलाई के महीने में वो लौट कर आएगा? लव रिलेशनशिप कैसी रहेगी जुलाई के महीने में? वैवाहिक जीवन में एक दूसरे के बीच में प्यार रहेगा? किसी प्रकार की कोई परेशानी तो नहीं है? ये सभी प्रश्न आपके मन में ज़रूर उठते होंगे। यदि आपकी वृष राशि है, वृष लग्न है या आपके नाम से वृष राशि बनती है तो आज का वीडियो आप के लिए है और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको ज्योतिष, वास्तु, अंकशास्त्र और अपने धर्म से संबंधित सभी वीडियोस देखने को मिले। वृष राशि का कैसा रहेगा लव राशिफल जुलाई के महीने में, तो आइए सबसे पहले जानते हैं जो लोग सिंगल हैं और किसी को मन ही मन प्यार करते हैं, प्रपोज करने की सोच रहे हैं, तो क्या उन्हें जुलाई के महीने में प्रपोज करना चाहिए? आप किसी को बहुत पसंद करते हैं पर कह नहीं पा रहे हैं, प्रपोज नहीं कर पा रहे हैं, एक तरफा प्यार करते हैं, नहीं जानते हैं कि आपका पार्टनर आपको प्रपोज करेगा या नहीं, या आपके प्रपोजल को एक्सेप्ट करेगा या नहीं, या फिर वो भी आपसे प्यार करता है या नहीं। यही सोचकर आप प्रपोज करते हुए हिचकिचा रहे हैं और दुविधा में हैं क्या करें और क्या ना करें। तो आपको जुलाई के महीने में अपने पार्टनर को प्रपोज नहीं करना चाहिए, क्योंकि जुलाई का महीना प्रपोज करने के अनुसार अच्छा नहीं है। जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं, क्या उनके लिए जुलाई का महीना अच्छा रहेगा? यदि आप भी किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं और आपकी वृष राशि है तो जुलाई का महीना आप दोनों के लिए अच्छा नहीं है। छोटी-छोटी बातों पर आप एक दूसरे से झगड़ा करेंगे, छोटी-छोटी बातों पर आप एक दूसरे की कमियां निकालेंगे। इस महीने यानी कि जुलाई के महीने में आपको अपनी रिलेशनशिप को बहुत अच्छे से संभाल कर रखना है, क्योंकि यदि आप छोटी-छोटी बातों पर झगड़ा करेंगे तो ये झगड़ा बड़ा हो जाएगा और ब्रेकअप का रूप भी ले सकता है। तो जुलाई के महीने में आप अपनी रिलेशनशिप को संभाल कर रखें। 17 जुलाई के बाद आपके पार्टनर्स के साथ आपकी रिलेशनशिप अच्छी हो जाएगी, जो गलतफहमियां थी वो दूर हो जाएंगी, बेबात के जो झगड़े चल रहे थे वो दूर हो जाएंगे और आपका रिलेशन पहले जैसा अच्छा हो जाएगा।
आपका यदि किसी के साथ ब्रेकअप हो चुका है पर आप चाहते हैं कि वो पर्सन आपकी लाइफ में लौट कर आए, उनके बगैर आप नहीं रह पा रहे हैं, कुछ भी गलतफहमियां हो जिसके कारण ब्रेकअप हो गया है, तो क्या जुलाई के महीने में आपको बात करनी चाहिए? जी बिल्कुल, आपको जुलाई के महीने में अपने पार्टनर से बात करने की कोशिश करनी चाहिए और जिन गलत फहमियों की वजह से आप दोनों का ब्रेकअप हुआ है उन गलत फहमियों को दूर कर लेना चाहिए। जुलाई के महीने में यदि आप अपने पार्टनर से बात करेंगे तो आपकी बीच की गलतफहमियां दूर हो जाएंगी और आपकी रिलेशनशिप जैसे पहले थी वैसे ही हो जाएगी। वैवाहिक जीवन में पति पत्नी के बीच में प्यार कैसा रहेगा जुलाई के महीने में? तो जुलाई के महीने में आप दोनों अपनी पार्टनरशिप को संभाल कर रखें। एक दूसरे में कमियां निकालेंगे, एक दूसरे में छोटी-छोटी बातों को लेकर झगड़े के का माहौल बनाएंगे, जिससे आपके घर का माहौल भी अच्छा नहीं रहेगा। परिवार के सदस्य और बच्चे भी परेशान होंगे, परिवार का माहौल अशांत होगा क्योंकि आपके अंदर गुस्से की टेंडेंसी बढ़ेगी। छोटी-छोटी बातों पर आपको एकदम से गुस्सा आ जाएगा जो बड़ा रूप ले लेगा। तो आपको जुलाई के महीने में अपने पार्टनर के साथ संबंध अच्छे बनाकर रखने हैं, कुछ बातों को इग्नोर करने कर देना चाहिए, गुस्से को कंट्रोल में कर लेना चाहिए, क्योंकि यदि आप गुस्से को कंट्रोल में नहीं करेंगे तो आपकी जुलाई के महीने में रिलेशनशिप खराब होने के योग बन रहे हैं। यहाँ तक कि डिवोर्स की स्थिति भी बनती दिखाई दे रही है। तो थोड़ा सा समझदारी से काम लें, अपने रिलेशनशिप को संभाल कर रखें, अपने वैवाहिक जीवन को संभाल कर रखें। कुछ बातों को इग्नोर कर देना ही अच्छा रहता है। परिवार के सदस्य भी परेशान होते हैं, इसलिए आपको जुलाई के महीने में अपनी रिलेशनशिप को अच्छे से संभाल कर रखना है। अब वो कौन सी राशियां हैं जिनके यदि आपके लाइफ पार्टनर हैं तो आपका वैवाहिक जीवन, आपका लव लाइफ, यदि आप प्रपोज करना चाहते हैं, सब कुछ अच्छा रहेगा। तो वो राशियां हैं मकर, धनु और तुला। यदि आपका पार्टनर मकर राशि का है, धनु राशि का है या तुला राशि का है तो जुलाई का महीना आपके लिए अच्छा रहेगा। जुलाई के महीने में आपके जीवन में समस्या नहीं आएगी। आप दोनों एक दूसरे के साथ समझदारी से काम लेंगे, एक दूसरे की कमियों को नज़रअंदाज करेंगे, इग्नोर करेंगे और जुलाई के महीने को खुशी-खुशी व्यतीत करेंगे। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि वृष राशि का कैसा रहेगा जुलाई लव राशिफल। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। अपने चैनल Astrofriend Anshu को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें।
आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी डेली अपडेट्स रहते हैं, डेली का राशिफल होता है, डेली का पंचांग होता है और बहुत यूज़फुल काम के टिप्स होते हैं। तो करिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।